आज हम लोग class tenth N C E R T exercise 11.2 का क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे, कंस्ट्रक्शन है। तो देखिएगा, इस क्वेश्चन को करने से पहले हम आपको कुछ रफ ड्रॉ करके दिखाएँगे, जिसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से इस क्वेश्चन को समझ पाओगे और कर पाओगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है। फाइव सेंटीमीटर रेडियस का एक वृत्त, पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त पर ऐसी दो स्पर्श रेखा खींचिए जो दोनों स्पर्श रेखा साठ डिग्री पर झुका हो। सपोज that मान लेते हैं यह एक फाइव सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कल है और हमें बनाना क्या चीज़ है, दो स्पर्श रेखा, और दोनों स्पर्श रेखाओं के बीच का जो कोण है वह होना चाहिए साठ डिग्री। तो कैसे करेंगे, तो थोड़ा आप दिमाग लगाइए। यहाँ से अगर हम इसको कंस्ट्रक्शन करते हैं और इसको कंस्ट्रक्शन करते हैं तो हम सभी जानते हैं, थ्योरम पढ़े होंगे टेन पॉइंट टू, उसमें क्या पढ़े थे, वृत्त की, sorry ten point one theorem जो पढ़े थे, वृत्त की स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होता है, ये नाइन्टी, ये भी नाइन्टी। यह देखने में कैसा शेप है, तो चतुर्भुज के आकार का, चार भुजा से घिरा हुआ बंद आकृति है तो चतुर्भुज हुआ। और चतुर्भुज के चारों अंतःकोण का योग होता है तीन सौ साठ डिग्री। ये मेरा नाइन्टी डिग्री, ये भी मेरा नाइन्टी डिग्री, चतुर्भुज के चारों अंतःकोण का योग क्या होता है तीन सौ साठ डिग्री। तो ninety degree angle plus ninety degree angle और प्लस सिक्सटी डिग्री एंगल को अगर ऐड कर दिया जाए तो कितना हो जाएगा ये टोटल, one eighty plus sixty, two hundred forty degree. कितना हो गया, two hundred forty degree. Total angle होता है थ्री हंड्रेड सिक्सटी, तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री में से माइनस कर देंगे टू हंड्रेड फोर्टी डिग्री, तो मेरा रिजल्ट जो आएगा वो आ जाएगा कुछ इस प्रकार से वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री। तो हमें सेंटर पे बनाना होगा वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री। तो सबसे पहले मेरा वर्क क्या होगा कि पहले फाइव सेंटीमीटर रेडियस का क्या करते हैं, सर्कल ड्रॉ करते हैं। चलिए कर लेते हैं circle draw five centimetre radius का और देखते हैं कैसे बनेगा ये क्वेश्चन। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, टेंशन मत लीजिएगा, काफ़ी इजी है, कंस्ट्रक्शन काफ़ी इजी ही होता है। मेरा पहला काम क्या रहेगा, फाइव सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ करना, यही मेरा पहला वर्क है। फाइव सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ करते हैं, ठीक है। चलिए करते हैं क्वेश्चन को। फर्स्ट मेरा काम क्या था, फाइव सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ करना। तो चलिए ड्रॉ कर लेते हैं। ये मेरा फाइव सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ हो गया। रेडियस इसमें नहीं होगा तो चलिए कहीं भी खींच सकते हैं आप, रेडियस स्वतंत्र हैं आप खींचने के लिए, खींच लिए। फाइव सेंटीमीटर रेडियस स्वतंत्र है खींचने के लिए, सेंटर से आप परिधि तक मिला दीजिए, सरकमफ्रेंस तक मिलाइएगा, रेडियस मिल गया। अब बोला देखिए आप यहाँ पर रफ जब डायग्राम खींचे थे वहाँ पर आप लोगों को पता चला था ना, यहाँ पर वन ट्वेंटी बनाना है एंगल, तो वन ट्वेंटी हम लोग सेंटर पे बनाएंगे। तो वन ट्वेंटी कैसे बनेगा, इस चाप को छोटा बड़ा नहीं करना है, इस चाप को स्थिर रखना है। फर्स्ट चाप हम लोग सभी जानते हैं सिक्सटी बनाता है, सेकेंड चाप हम सभी जानते हैं वन ट्वेंटी बनाता है। तो यहाँ से हम इसको मिला देते हैं तो वन ट्वेंटी हमें सेंटर पे पता चल चुका है।
ये जो एंगल मेरा मिला कितना बन गया? वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री का एंगल बन गया। नाम इसका दे सकते हैं आप। ए बी सेंटर को ओ। क्या बोल रहा था? वृत्त के बाह्य बिंदु पे कोई ऐसा बिंदु लेना है, वहाँ से हम लोग को स्पर्श रेखा खींचना है और इन दोनों रेखाओं के बीच का एंगल जो बनना है सिक्सटी। तो हम जानते हैं ना वृत्त की स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से जाने त्रिज्या पर लंब होती है तो यहाँ पर हम लोग नाइन्टी डिग्री एंगल बना लेते हैं। चलिए करते हैं नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाते हैं यहाँ पे। नाइन्टी डिग्री एंगल बनाते हैं बी पे भी और ए पे भी नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाएँगे। सिक्सटी सिक्सटी, वन ट्वेंटी। देखिए इसको भी ट्रिक से आप समझ सकते हैं नाइन्टी कैसे बना। Sixty, one twenty, one eighty, one eighty का बीच तो वन एट्टी का बीच यानी कि टू से डिवाइड करेंगे तो नाइन्टी पड़ गया, तो नाइन्टी डिग्री मेरा एंगल हो गया। लाइन को हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं अब यहाँ पे हम लोग नाइन्टी डिग्री एंगल बनाएँगे ए पे, तो ए पर भी नाइन्टी डिग्री का एंगल हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से देखिएगा, आप पेन का यूज नहीं करेंगे, पहले भी हम बता चुके हैं वीडियो में। हम वीडियो में पेन का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं ताकि आप लोगों को क्लियर दिखे पिक्चर। बन गया नाइन्टी। अब इसको इससे हम लोग ज्वाइन करा देंगे, खुद ब खुद हमें ये पॉइंट पे सिक्सटी डिग्री एंगल प्राप्त हो जाएगा जो हमें बनाना था। इस पॉइंट को लेते हैं पी। तो ये मेरा क्वेश्चन नंबर फोर हो गया इस प्रकार कंप्लीट। जो रचना के चरण होंगे आप लोग को हम पहले भी वीडियो में बता चुके हैं कैसे लिखा जाता है। जिस जिस स्टेप का यूज करते हैं हम रचना करने में, वही स्टेप को हमें लिख देना है, तो वही रचना के चरण होंगे। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे फाइव नेक्स्ट वीडियो में।